Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और हमारे YouTube channel IndiaOldDays को आप सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि नए नोटिफिकेशन आपको मिले। और हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, अतः आप वीडियोज़ को बार-बार देखें और वीडियो में यदि आपको कोई कमी या फिर कोई गलती लगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। प्रागैतिहासिक कालीन संस्कृति एवं किरातार्जुनीयम् नामक महाकाव्य के रचयिता कौन थे? ठीक है, तो देखिएगा फ्रेंड्स, वैसे तो प्रागैतिहासिक काल के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, और जो किरातार्जुनीयम् नामक महाकाव्य है इसके बारे में भी कई बार पूछ लेते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर ये एक छोटा सा वीडियो बनाया है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं। प्रागैतिहासिक काल, तो इस काल में मनुष्य ने घटनाओं का कोई लिखित विवरण नहीं रखा। ठीक है, अर्थात कोई भी लिखी हुई चीज़ हमें नहीं मिलती है। और इस काल में विषय में, इस काल में विषय में जो भी जानकारी मिलती है वह पाषाण के उपकरणों, मिट्टी के बर्तनों, खिलौने आदि से प्राप्त होती है। ठीक है, तो जो मिट्टी के बर्तन बने हुए हैं या फिर जो खिलौने हैं या फिर कोई उपकरण है, उनसे हम आइडिया लगाते हैं उस समय की जानकारी प्राप्त करने के लिए। ठीक है, अब देखिएगा उस समय प्रागैतिहासिक काल की जो संस्कृति है उसमें मालवा संस्कृति। ठीक है, तो ये संस्कृति उत्कृष्ट प्रकार के मृद भांडों के लिए जानी जाती है। यहाँ से दूध या स्लिप वाले लाल मृद भांड प्राप्त हुए हैं। यहाँ से काले तथा लाल बर्तन भी प्राप्त हुए हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि दूधिया स्लिप वाले लाल मृद भांड कहाँ से प्राप्त हुए हैं, वह प्रागैतिहासिक काल की मालवा संस्कृति से। बुर्जहोम संस्कृति, बुर्जहोम श्रीनगर का पुरातात्विक महत्व वाला कश्मीर का प्रमुख ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ पर कई प्राचीन भूमिगत गड्ढे पाए गए हैं। इन गड्ढों को छप्परों से ढक कर उनमें रहा जाता था। यहाँ के घरों का निर्माण जमीनी स्तर से ऊपर ईंट और गारे से भी किया जाता था। यहाँ के लोग खेती भी कर रहे थे और प्रत्येक घर में कुत्ता पाला जाता था। बुर्जहोम में मालिक के मर जाने पर बकरी एवं अन्य जानवरों को साथ भी दफनाया जाता था। यहाँ से हड्डी के विशिष्ट औजार, आयताकार छिद्रित पत्थर के चाकू, बर्तन, पशु कंकाल और उपकरण भी प्राप्त हुए हैं। इसी तरह कश्मीर के गुफकराल में भी पशुपालन और कृषि करने की के प्रमाण मिलते हैं। यह कश्मीर की घाटी में श्रीनगर से छः मील अर्थात लगभग 9.6 किलोमीटर उत्तर पूर्व की ओर स्थित है। यहाँ से धूसर बर्तन, दूसरे बर्तन मतलब धूल के रंग के, खाकी रंग के जो बर्तन हैं वो प्राप्त हुए हैं।
जोरवे संस्कृति ये महाराष्ट्र में है। इसका समय 1400 ईसा पूर्व से 700 ईसा पूर्व था। इसके स्थल कौन कौन से देखिएगा, जोरवे संस्कृति के बारे में भी कई बार पूछ लेते हैं। तो इसके स्थल हैं जोरवे, दाइमाबाद, इनामगांव, नवदाटोली, नासिक, चंदोली और प्रकाश। जोरवे संस्कृति से टोटीदार तांबे के बर्तन मिले हैं। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, टोटीदार तांबे के बर्तन कहाँ से मिले हैं? वो आपकी है प्रागैतिहासिक काल की संस्कृति जोरवे, वहां से मिले हैं। इस स्थल से तांबे की बनी मनुष्य द्वारा चालित रथ, हाथी, गैंडा, भैंसा जैसी चार कलाकृतियां मिली हैं। इस संस्कृति का सबसे बड़ा स्थल दाइमाबाद था। तो जोरवे संस्कृति का सबसे बड़ा स्थल कौन सा था? दाइमाबाद। तथा यहाँ से कांसा भी मिला है। नवदाटोली से बड़ी संख्या में विविध प्रकार की फसलों के सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं। इनामगांव से मातृदेवी की पूजा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और एक बांध जैसी संरचना मिली है। यहाँ से लाल बर्तन प्राप्त हुए हैं। दक्षिणी नवपाषाण, यहाँ से चमकीले धूसर बर्तन प्राप्त हुए हैं। पूर्वी नवपाषाण, यहाँ से भूरे लाल बर्तन प्राप्त हुए हैं। तो ये तो थी प्रागैतिहासिक कालीन संस्कृतियाँ जिनके बारे में कई बार कुछ न कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब आता है आपका किरातार्जुनीयम। किरात किरातार्जुनीयम् किरातार्जुनीयम् प्रसिद्ध प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में से एक है। इसे एक उत्कृष्ट काव्य रचना माना जाता है। इसके रचनाकार महाकवि भारवि हैं। तो किरातार्जुनीयम् के लेखक कौन है? भारवि, जिनका समय छठी शताब्दी सातवीं शताब्दी माना गया है। महाभारत में वर्णित किरात वैसी शिव के साथ अर्जुन के युद्ध की लघु कथा को आधार बनाकर कवि ने राजनीति, धर्मनीति, कूटनीति, समाजनीति, युद्ध नीति, जनजीवन आदि का मनोरम वर्णन किया है। इसमें अठारह सर्ग हैं। यह काव्य विभिन्न रसों से ओतप्रोत है। भारवि संस्कृत के महान कवि थे। वे अर्थ की गौरवता के लिए प्रसिद्ध हैं। किरातार्जुनीयम् एक उत्कृष्ट श्रेणी की काव्य रचना मानी जाती है। यह काव्य किरात रूपधारी शिव एवं पांडु पुत्र अर्जुन के बीच के धनुर्युद्ध तथा वाद वार्तालाप पर केंद्रित है। भारवि संभवतः दक्षिण भारत में जन्मे थे। उनका रचनाकाल पश्चिमी गंग राजवंश के राजा दुर्विनी तथा पल्लव राजवंश के राजा सिंहविष्णु के शासनकाल के समय का है। ठीक है, तो ये आपका किरातार्जुनीयम् नामक महाकाव्य था। और इसी प्रकार से आपको आगे और भी वीडियोज इतिहास विषय से संबंधित जो महत्वपूर्ण मिलेंगे, तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे बने रहें। आपको इतिहास विषय की अच्छी से अच्छी जानकारी यहाँ पे मिलेगी। और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।